तुम्हारे आने तक ये राखी तुम्हारा इंतजार करेगी फईया ये तुम तक पहुँचने की कोशिश हर बार करेगी कहीं तुम भूल तो नहीं गए इस देश के जवान बनकर तुम्हारा घर तुम्हें बुलाता है चले आओ मेमान बनकर आज की ये कविता मैं नहीं बोलूँगा आज एक फौजी का परिवार बोलेगा बोलेंगे उसके माबाप उसकी बहन बोलेगी आज एक फौजी का प्यार बोलेगा तो अब देखते हैं कि एक फौजी की माँ उससे क्या कहती है जो बेटा अपनी माँ से कितनी दूर सहरत पर है उसकी माँ उससे क्या कहना चाहती है कि बेटा तेरे जाने पर भी ये घर वैसे ही चलता है यहाँ आज भी रोटी बनती है यहाँ आज भी चूला जलता है इस र मैं ज़र उतारू मैं ये काजल तुझे बुलाता है सूना पड़ा है सालों से ये आचल तुझे बुलाता है तरस गई हैं आखे मेरी अब देखने तेरे मुखडे को खुदा हमेशा सलामत रखे बस मेरे जिगर के टुकडे को अब उसके पिता जी उससे कहते हैं कि तेरी मा तुझे याद कर रोती रहती है बेटा मैं उसके पास जाकर उसे चुप करा लेता हूं कभी कभी वो मेरी बात मान कर चुप हो जाती है कभी कभी दो चार आसू मैं भी बहा लेता हूं पर याद रखना बेटा, तुझे पत्थर से हर इट का जवाब देना है, सरहत पर चलने वाली हर एक गोली का हिसाब देना है, तेरे जाने से घर में अंधेरा जरा बढ़ सा गया है, याद रखना तुझे इस घर का चिराग है, तुझे ही इस घर को आफताब देना है अब उसकी बहन उससे कहती है कि भाईया तुम मुझे याद कर लेना अपनी सुनी कलाई देखकर मैं भी तुम्हें याद कर लूगी तुम्हारी पसंदीदा मिठाई देखकर तो क्या हुआ इस रक्षा बंदन हम साथ नहीं एक दूसरे के मेरा सीना गर्व से चोड़ा होगा एक वर्दी में अपना भाई देखकर तुम्हारे आने तक ये राखी तुम्हारा इंतजार करेगी भाईया ये तुम तक पहुँचने की कोशिश हर बार करेगी कहीं तुम भूल तो नहीं गए इस देश के जवान बनकर तुम्हारा घर तुमें बुलाता है चले आओ महमान बनकर अब फाइनली उसकी बीवी उससे कहती है क्यों तुम इतना दूर चले गए मुझे अकेला छोड़ कर दिन खफा हो गए है मुझसे राते बैटी है मूँ मोड़ कर उमीद लगाये बैटी हूँ तुम जल्दी मिलने आओगे तब तक बस आहे भरती हूँ इस दिल के टुकड़े जोड़ कर आखरी लाइन ध्यान से सुनीगा मुझे तो खुद पर बस इस बात का गुरूर है मुझे तो खुद पर बस इस बात का गुरूर है कि मेरी मांग में भारत मा के बेटे का सिंदूर है थैंक्यू सो मच